अरे कुछ दिन पहले चोट नहीं लगी थी, ये उसका निशान है। यहाँ पर पिंपल हुआ था, वो ठीक हुआ तो मार्क छोड़ गया। यहाँ पर हल्की सी डार्कनेस आ रही है क्योंकि गलत प्रोडक्ट यूज़ कर लिया था। क्या आपका चेहरा भी नकाशियों से भरा हुआ है? क्या आप भी अपने पिंपल मार्क और उस चोट के निशान से परेशान हैं? तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। पूरी वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो बहुत ही सस्ते में इन सारे परेशानियों से निजात पा सकते हैं और काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स पा सकते हैं। आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my wonderful, beautiful and powerful people out here. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और बहुत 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 पॉजिटिव हैं। Why did I call you powerful? क्योंकि देखिए आप कैसा अनुभव कर रहे हैं ये जल्दी से आप नीचे लिखकर बताने वाले हैं, जो कि ज़रूरी नहीं है कि आप खुश ही हों, उदास भी हो सकते हैं। कभी-कभी मीना कुमारी फेस भी इंजॉय करना चाहिए, but you need to know one thing that you are very powerful. जो भी हो सर्कमस्टांसेस, आप उसको फेस कर सकते हैं और उसको एक अपॉर्चुनिटी में तब्दील कर सकते हैं। You have to feel powerful about yourself whatsoever. समझ में आया ना? So buck up and be very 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 positive. अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो मेरा नाम है प्रेरणा, इस चैनल का नाम है preity prerna। बेहतरीन DIY रेमेडीज हफ्ते में 3 दिन लेकर मैं यहाँ अपने परिवार से मिलने के लिए आती हूँ, जिनका इस्तेमाल करके वो काफ़ी खुश हैं। तो अगर आप भी मेरे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो बहुत ही आसान है, बिल्कुल मुफ्त है। नीचे एक लाल रंग का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा है, आप उसको क्लिक कर दीजिए, बन गया आप परिवार का हिस्सा। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएंगे और मेरे पूरे परिवार की तरह आप भी यहाँ टाइमली प्रस्थान कर सकते हैं। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक बहुत ही सस्ता, सुंदर और टिकाऊ तरीका जिसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाती है, आपके जो एक्ने मार्क्स हैं वो हट जाते हैं, आपके चेहरे पर कोई भी डिसकलरेशन हो रखा है उसको आप फिक्स कर सकते हैं। अगर आपके चेहरे पर अभी एक्टिव एक्नेज हैं, पिंपल हैं, तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इतना पावरफुल है और चीप इतना है कि आप सुनकर बोलेंगे नहीं हो सकता, लेकिन बिलीव मी हो सकता है। ये बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं जो हमारे घर से, हमारे हाउस होल्ड से बहुत समय से जुड़ी थी, लेकिन आधुनिकता के चलते हम कुछ ना कुछ भूलते जा रहे हैं और उसी लिस्ट में, उसी सूची में हम इसको भी भूल गए। आज की रेमेडी का जो हमारा की Ingredient होने वाला है, इसे अंग्रेजी में Alum, हिंदी में fitkari और आयुर्वेदिक भाषा में स्फटिका भस्म या फिर शुभ्रा के नाम से जाना जाता है। आप हमें नीचे लिखकर अवश्य बताइए कि आपकी लोकल भाषा में इसे क्या कहा जाता है। आजकल इसका इस्तेमाल काफ़ी कम हो गया है क्योंकि हमें इसके बारे में पता ही नहीं है, लेकिन हमारे दादाजी, नानाजी जब शेव किया करते थे तो इसी fitkari का इस्तेमाल करते थे। वही पत्थर जो अपने चेहरे पर रगड़ा करते थे, थोड़ा सा पानी लगा के और फिर लगाया करते थे।
सभी को याद होगा, लेकिन पता नहीं होगा कि वो था क्या। धीरे धीरे मॉडर्नाइजेशन हुआ, आफ्टर शेव लोशन की खुशबू इतनी अच्छी हो गई कि हमारा जो ओडरलेस fitkari था वो बाथरूम से गायब हो गया। लेकिन आज मैं आपके साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि ये कितने सारी प्रकार से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कितनी सारी चीज़ों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने चेहरे पर मौजूद वो जो दाग हैं उनको आसानी से कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो ये सफ़ेद पत्थर जो कि मार्बल की तरह प्रतीत हो रहा है, इसी को fitkari कहा जाता है, जो कि आपके दाग धब्बे, आपके चेहरे के निशान और भी बहुत सारे काम कर सकता है। इस वीडियो में मैं बहुत सारी डायमेंशंस इसको यूज़ करने की आपको बता रही हूँ, क्या प्रॉज हैं, क्या कॉन्स हैं, कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे रख सकते हैं। तो प्लीज़ पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आप कोई भी नुकसान अपने लिए ना कर लें। अच्छे से समझेंगे तो बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा और अगर जल्दबाजी में सुनेंगे कोई चीज़ रह जाएगी तो शायद नुकसान भी कर सकते हैं, इसलिए प्लीज़ पूरी तरह से देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि इसका नेचर कैसा होता है। ये जो सफ़ेद रंग का पत्थर हम तक पहुंचाया जाता है, ये प्रोसेसिंग के बाद पहुंचाया जाता है, इसमें से सारी इंप्योरिटीज़ हटा दी जाती है और ये एकदम साफ सुथरा पत्थर आपके पास है जिसमें बहुत सारी पोटेंसी होती है। अगर आप इसको भस्म बना दें, यानी कि कूट कर पाउडर में तब्दील कर लें, छान कर अलग से रख लीजिए, इसमें बहुत सारे तरीके हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसी पाउडर का मात्र सात ग्राम अगर आप प्रति लीटर पानी में डालते हैं तो आपको क्लोरीन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जो कि आपके शरीर के लिए काफ़ी हानिकारक होता है। इसीलिए fitkari एक बहुत ही अच्छा पानी को साफ करने का एजेंट है। अगर आप चुटकी भर एक ग्लास में लेते हैं और इससे अपने माउथ को रिंस करते हैं तो जिनके मुंह से स्मेल आती है, कई बार बैक्टीरियल इन्वेजन हो जाता है और हमारी बकल कैविटी से काफ़ी स्मेल आती है, तो उसका भी छुटकारा आप fitkari से पा सकते हैं। लेकिन अगर आपके मुंह की स्मेल आपके गट की वजह से है तो वो इसमें आपको हेल्प नहीं कर सकता। fitkari को कंज्यूम भी किया जा सकता है, लेकिन किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर या फिजिशियन की गाइडेंस में ही आप इसका सेवन करें, क्योंकि एक्सेस सेवन अगर आप कर लेते हैं तो ये आपके लिवर को डैमेज कर सकता है, जो कि हम कभी भी नहीं चाहते हैं। इसीलिए खुद डॉक्टर मत बनिएगा। अगर सेवन करना चाहते हैं तो डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए और उसके बाद ही इसका सेवन आप कीजिए। अगर आपके दांत में दर्द है तो इसी पाउडर को लेकर आप हल्का सा वहाँ पर लगा सकते हैं और आपके दर्द से आप निजात पा सकते हैं। अगर आपके चेहरे पर फिलहाल एक्टिव एक्ने है तो आप अपने एक्ने के ऊपर इसी पाउडर को लेकर हल्का सा गुलाब जल मिलाकर या फिर कोई भी डिस्टिल्ड वाटर मिलाकर अपने एक्टिव एक्ने पर लगा सकते हैं और आप देखेंगे कि आपका एक्ने ग्रेजुअली ठीक होगा और वो जो निशान छोड़ जाते हैं एक्ने, जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम होता है, वो नहीं होगा and you are going to have absolutely flawless skin after your acne. अगर आपको पिंपल हो गया है और निशान छोड़ गया है तो भी आप इसी पाउडर को ले सकते हैं, रोज वाटर में मिला सकते हैं। चाहे तो आप इसमें हल्का सा टर्मरिक ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप इसमें किचन हल्दी ऐड नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर fitkari को हेल्प करने के लिए आप सिर्फ वाइल्ड टर्मरिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि लाइटनिंग में हेल्प करता है। अगर आप अपनी स्किन को लाइटन करना चाहते हैं, ब्राइटन करना चाहते हैं, मैं गोरा शब्द का इस्तेमाल यहाँ नहीं करूँगी, लेकिन यकीन मानिए अगर आपकी स्किन को आप उसके बेस्ट लेवल तक पहुँचाना चाहते हैं तो fitkari में वाइल्ड टर्मरिक डाल के रोज़ वाटर के साथ एक ब्लेंड बना के अगर आप अपने चेहरे पर लगाते हैं तो जहाँ पर डार्कनिंग है, जहाँ पर ज़्यादा मेलानिन का प्रोडक्शन हो रखा है, वो तो कम होता ही है, लेकिन आपका जो पूरा चेहरा होता है उसका रंग भी थोड़ा थोड़ा बेटर ऑफ होने लग जाता है। ऑब्वियसली स्किन का कलर चेंज नहीं होगा, लेकिन जो आपकी स्किन है वो बेस्ट ऑफ इट्स काइंड हो जाएगी और आप काफ़ी खुश हो जाएंगे, जो कि हम हमेशा चाहते हैं। यस और नो? पहले के ज़माने में जब दादाजी और नाना जी शेव किया करते थे तो आफ्टर शेव लोशन यूज़ नहीं करते थे, वो इसी Alum का इस्तेमाल करते थे, क्योंकि Alum एंटीसेप्टिक होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है और अगर कट्स लग जाते हैं तो उसको सील करने में, उसको हील करने में बहुत हेल्प करता है। ना सिर्फ ये, Alum के अंदर एंटी प्रेसिपिटेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। हम जितने भी रोल ऑन्स यूज़ करते हैं वो हमारे स्वेट ग्लैंड्स को ब्लॉक करने की क्षमता रखते हैं, जिसकी वजह से वहाँ डार्कनिंग हो जाती है। आप सभी लिखते हैं कि आपके आर्मपिट्स काफ़ी डार्क हो रखे हैं, जिसके लिए रेमेडी आपको चाहिए, तो वो रेमेडी है Alum. आप इसी पत्थर को एज इट इज़ बाथरूम में रख सकते हैं और नहाने के बाद अच्छे से अपने आर्मपिट्स पर इसको लगा सकते हैं। ये बिल्कुल कलरलेस है, बिल्कुल ओडरलेस है, इसमें कोई स्मेल नहीं आती है। ये किसी भी प्रकार से आपके पोर्स को ब्लॉक नहीं करता है, आपके जो, अ, स्वेट ग्लैंड्स होते हैं उनको रिलैक्स करता है और अल्टीमेटली एज एन एंटी प्रेसिपिटेंट ये काम करता है। तो आप समझ सकते हैं कि ये एक पत्थर कितने सारे काम कर सकता है, जो कि मात्र पाँच रुपए में आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। लेकिन हमें तो बड़े-बड़े महंगे महंगे रोल ऑन्स चाहिए, आफ्टर शेव लोशंस चाहिए। लेकिन अब जो मैं आप लोगों के साथ चीज़ें शेयर कर रही हूँ, जो लोग इसमें तब्दील हो सकते हैं, जो लोग Alum का इस्तेमाल कर सकते हैं as an after shave lotion, as an anti precipitant, it's amazing for them. आप बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं, आप बहुत अच्छे से you know अपने आप से कनेक्ट हो सकते हैं, बिकॉज ये कोई अननेचुरल चीज़ नहीं है जो आप अपने लिए कर रहे हैं। रोल ऑन्स का इस्तेमाल करके कई बार ऐसा होता है कि जो लोगों को पसीना नहीं आता है उनको और भी ज़्यादा आने लग जाता है। ये बहुत सारे लोगों ने रजिस्टर किया है और बताया भी है। अगर आपका ये एक्सपीरियंस रहा है तो आप नीचे अवश्य बताइएगा। और Alum का इस्तेमाल इस चीज़ के लिए जो जो लोग करेंगे as an anti precipitant, please आकर हमें ज़रूर बताइएगा कि आपके लिए रिजल्ट्स कैसे रहे, ताकि बाकी लोगों को भी कॉन्फिडेंस मिल सके। अब हम बात करते हैं कि Alum का इस्तेमाल आप आपके चेहरे पर या शरीर पर किसी भी तरह के पिगमेंटेशन को रिमूव करने के लिए कैसे कर सकते हैं। आपको यही पत्थर लेना है, इसको अच्छे से कूटना है, पाउडर में तब्दील कर देना है और छान कर रख लेना है। छानना अनिवार्य है क्योंकि हम स्किन पर इसका इस्तेमाल करने वाले हैं, तो किसी भी तरह की रगड़ हम नहीं लगाना चाहते, इसीलिए छान कर पाउडर बनाकर आप इसको रख लेंगे एक डब्बी में। इसकी शेल्फ लाइफ बहुत लंबी होती है, दो तीन साल आप इसको आराम से रख सकते हैं अगर आप इसको एयर टाइट कंटेनर में रखते हैं तो। तो एयर टाइट कंटेनर में आप इसको स्टोर कीजिए। जब भी इसका इस्तेमाल करना है आप चुटकी भर इसको निकालिए, ध्यान रखिएगा कि किसी भी प्रकार से चम्मच गीला नहीं होना चाहिए। आप इसको निकालिए, हल्का सा रोज़ वाटर में इसको डाइल्यूट कीजिए, पिघलेगा नहीं लेकिन हाँ मिक्स अच्छे से हो जाएगा। और इसको आप डायरेक्टली अपने जहाँ भी आपको निशान है, जिसको भी आप फिक्स करना चाहते हैं, वहाँ पर आप इसको लगा सकते हैं। और आप ग्रेजुअली देखेंगे कि आपका वो जो निशान है वो धीरे धीरे सबसाइड हो रहा है। आप जब तक कि वो निशान ना चला जाए इसका इस्तेमाल डेली कर सकते हैं, लेकिन पूरे चेहरे पर अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, जो कि कर सकते हैं, तो रोज़ आप नहीं करेंगे, आप इसको तीन चार दिन के गैप में करेंगे। यानी कि आज आपने किया है, तीन दिन आप नहीं करेंगे, फिर चौथे दिन आप इसको फिर से लगा सकते हैं। एंड दिस वे आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा flawless हो जाएगी, सारे निशान हट जाएंगे और आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आपके चेहरे पर सूनर और लेटर बार बार ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स हो जाते हैं तो इसी पाउडर में रोज़ वाटर को मिला के आप उस एरिया में लगा सकते हैं और कुछ समय में आप देखेंगे कि आपकी स्किन जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर ऑफ हो रही है और वो जो रिपीटेड ब्लैक हेड्स आपको आ रहे थे वो आने कम हो रहे हैं। You already have to know कि आपको पेशेंट रहना पड़ेगा। आप एक बार लगाएं और अगले दिन ठीक हो जाएं, ऐसा नहीं होगा। ग्रेजुअली इस्तेमाल करते रहेंगे तो आपको रिजल्ट्स दिखेंगे। अब यहाँ पर मैं अपने परिवार के उन सभी सदस्यों को आगाह करना चाहती हूँ कि कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है कि उस रेमेडी में तो आपने कहा था कि वो ज़्यादा पावरफुल है। देखिए, आपके पास जो जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, अगर आप बेसन और वो सब चीज़ें कर सकते हैं तो डेफिनेटली गो फॉर इट। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कुछ बहुत ही सिंपल हो, हम नहीं चाहते कि इतना तामझाम हमें करना पड़े, तो आप यही पत्थर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इट्स वेरी सिंपल, आपको सिर्फ इसे डाइल्यूट करना है, अप्लाई करना है, अपने चेहरे पर बीस से पच्चीस मिनट के लिए रहने देना है and then wash it off. और आप देखेंगे कि ग्रेजुअली ही आपकी स्किन पर इतना चेंज आ जाएगा कि आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा मौसम बदल रहा है, इसलिए लाइटनिंग चेंज हो रही है, तो आप लोगों को अलग-अलग डिस्को लाइट्स में मैं दिख रही हूँ फिलहाल। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरी प्रस्तुति आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो do give it a thumbs up, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। आप देख चुके हैं कि मैं कितनी कमाल की चीज़ें यहाँ पर लेकर आती हूँ। अगर आपके फ्रेंड सर्कल में, फैमिली सर्कल में किसी को इस वीडियो की आवश्यकता है तो उनके साथ इसे अवश्य शेयर कीजिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care of yourself.